नमस्कार, मैं मोहित शर्मा आपका स्वागत करता हूं Dikshant IAS में। ज्ञान की बात सेगमेंट में आज बात करेंगे संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी UNGA पर। यह संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख छह अंगों में से एक है। संयुक्त राष्ट्र महासभा UNGA संगठन का मुख्य नीति निर्माण अंग है। सभी सदस्य देशों से मिलकर बना यह संगठन संयुक्त राष्ट्र के चार्टर में शामिल अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों की पूरी श्रृंखला पर बहुपक्षीय चर्चा के लिए एक अनूठा मंच प्रदान करता है। संयुक्त राष्ट्र के एक सौ तिरानवे सदस्य देशों में से प्रत्येक के पास समान वोट है। इस संदर्भ में अधिक जानकारी इस प्रकार है। संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी UNGA की शक्तियां, संरचना, कार्य और प्रक्रियाएं संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अध्याय चार में निर्धारित हैं। UNGA संयुक्त राष्ट्र के लिए महत्वपूर्ण निर्णय भी लेता है। इसके कार्यों में शामिल हैं सबसे पहले सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासचिव की नियुक्ति, दूसरा सुरक्षा परिषद के गैर स्थायी सदस्यों का चुनाव, तीसरा संयुक्त राष्ट्र बजट को मंजूरी देना, चौथा सभा प्रत्येक वर्ष सितंबर से दिसंबर तक नियमित सत्रों में और उसके बाद आवश्यकता अनुसार बैठक करती है, पांचवा यह समर्पित एजेंडा आइटम या उप आइटम के माध्यम से विशिष्ट मुद्दों पर चर्चा करती है जिसके परिणाम स्वरूप प्रस्तावों को अपनाया जाता है, छठवां संयुक्त राष्ट्र प्रणाली के अन्य हिस्सों से रिपोर्ट प्राप्त करने और प्रस्तावों के माध्यम से सिफारिशें करने के लिए जिम्मेदार है, सातवां यह अपने व्यापक अधिदेश को आगे बढ़ाने या सहायता करने के लिए कई सहायक अंगों की स्थापना भी करता है। UNGA एकमात्र संयुक्त राष्ट्र अंग है जहां सभी सदस्य राज्यों का समान प्रतिनिधित्व है। प्रश्न यह है कि संयुक्त राष्ट्र के महासचिव का पद क्या है? समझिएगा, संयुक्त राष्ट्र के महासचिव संयुक्त राष्ट्र के मुख्य प्रशासनिक अधिकारी और संयुक्त राष्ट्र सचिवालय के प्रमुख हैं। महासचिव और सचिवालय की भूमिका संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अध्याय पंद्रह अनुच्छेद संतानवे से एक सौ एक द्वारा निर्धारित की गई है। हालांकि कार्यालय की योग्यता, चयन प्रक्रिया और कार्यकाल व्याख्या के लिए खुले हैं, उन्हें प्रथा द्वारा स्थापित किया गया है। महासचिव की नियुक्ति सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा द्वारा की जाती है। चूंकि सिफारिश सुरक्षा परिषद से आनी चाहिए, इसलिए परिषद के पांच स्थायी सदस्यों में से कोई भी नामांकन पर वीटो लगा सकता है। अधिकांश महासचिव मध्यम शक्तियों के समझौता उम्मीदवार होते हैं और उन्हें पहले से बहुत कम प्रसिद्धि मिलती है। महासचिव के कार्यकाल की अवधि विवेकाधीन है, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद से सभी महासचिवों को पांच साल के कार्यकाल के लिए नियुक्त किया गया है।